हाँ तो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं Mission2 वाले सर आप सभी का स्वागत करते हैं इस YouTube चैनल Mission2 पर। तो आज हम कक्षा टेंथ का, जी हाँ क्लास टेंथ का गणित मैथमेटिक्स का most important, very very most important सवालों को आज हम इस वीडियो में करवाने वाले हैं, जो कि आपके होने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, जो आपके होने वाले एग्जाम है SA-1 की परीक्षा या फिर SA-2 की परीक्षा, जो भी एग्जाम है आपकी परीक्षा के लिए आज हम ऐसे ऐसे सवालों को करवाने वाले हैं जो एग्जाम में कई बार पूछा गया है और होने वाले एग्जाम में प्रबल संभावना है कि यहां से आपके एग्जाम में सवाल जरूर देखने को मिलेगा। तो कहते हैं ना, शुरू करते हैं हम लोग बहुत ही सरल तरीके से। और जो भी बच्चे, जो भी बच्चे मैथ के डर से कांपते हैं, मैथ के डर से थरथराते हैं, वो भी आज मैथ बहुत ही आसान तरीके से सीखने वाले हैं। कहते हैं ना, आज पूरे पूरे मैथ को धुआं धुआं कर देंगे बच्चों, धुआं धुआं कर देंगे। ठीक है, और आपके बोर्ड एग्जाम बहुत ही नजदीक है। ठीक है, होने वाले अर्धवार्षिक भी परीक्षा और उसके बाद फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो हो, ये आपको कम समय है और ये कम समय में आपको बहुत ही मेहनत करना है और आपको अपना अच्छा रिजल्ट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। और आज हम इस लेक्चर में, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं 30 महत्वपूर्ण एमसीक्यू को। ठीक है, 30 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवालों को करवाने वाले हैं। तो दिल थाम करके बैठना बच्चों, ठीक है, मन धन तन तीनों चीज लगा देना और अच्छे से पढ़ना। ठीक है, आइए सबसे पहले अगर हम लोग इसमें देखें, यहाँ पर सबसे पहला सवाल जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। अच्छा, शुरू करने से, क्वेश्चन शुरू करने से पहले एक बहुत ही अच्छा मोटिवेशनल शायरी कहता हूं, ध्यान से सुनना। ठीक है, कि कोशिश करता रहूंगा जब तक सांस चलेगी। अरे कि कोशिश करता रहूंगा जब तक सांस चलेगी, मैं किसी के आगे हाथ नहीं फैलाऊंगा। मेरी किस्मत भी छीन लो, मेरी मेहनत भी, मेरा तजुर्बा भी, मैं फिर भी चमक कर दिखाऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहला सवाल से। तो पहला सवाल जो आपका दिया हुआ है कि 120 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है। तो यहाँ चार ऑप्शन है, आपको 120 को क्या करना है, तोड़ना है, इसका अभाज्य गुणनखंड करना है। गुणनखंड करने पे जो भी आंसर आएगा उसमें आपको क्या करना है, टिक लगा देना है, तुक्का नहीं मारना है, टिक लगाना है। तो आइए सबसे पहले हम लोग 120 का भाज्य गुणनखंड करते हैं। 120 लिख देंगे बाबू यहाँ पर और ऐसे लाइन देंगे। सबसे पहले इसको हम तोड़ेंगे कितना से, 2 से। तो 2 से तोड़ते हैं तो 60 दूनी हो गया 120। फिर देखो 2 से तो 30 दूनी हो गया 60। फिर देखो 2 से तो 15 दूनी 30। अब 2 से जाएगा बाबू तो बोलेंगे ना गुरुजी ना जाएगा। तो अब क्या होगा, तो 3 से देखो तो, तो 3 पचे 15, अब जाएगा नहीं सर, इतना ही जाएगा। तो हमारे पास जो गुणनखंड आ गया, क्या क्या आ गया, 2 गुना 2 गुना दो गुना तीन गुना पांच। अब देख लो बच्चों कि ये जो है ऑप्शन कहां पर है कि तीन बार दो और एक तीन और एक पांच, तो देख सकते हैं आप यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखो कुछ बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं, कभी-कभी ऑप्शन ऐसे भी लिखा रह सकता है कि दो के ठो बाबू तीन ठो, तो दो का पावर में तीन लिख देगा और यहाँ पे तीन गुना पांच लिख देगा, तो ये भी आंसर हो सकता है, ठीक है। अगर ऑप्शन में ये भी रहा तो आपका सही होगा। अब मेरे बच्चों, अब मेरे बच्चों यहाँ पे 120 के जगह में अगर 140 दे देगा तो क्या आपसे नहीं बनेगा? तो बोलेंगे जी गुरुजी बन जाएगा, 140 को तोड़ देंगे, है ना, 70 दूनी 140, 35 दूनी 70, ठीक है, फिर सात पचे पैंतीस, है ना, सात पचे पैंतीस, तो दो गुना दो गुना पांच गुना सात, तो जो भी आएगा, ठीक है, यहाँ पे 140 आ जाए, 120 आ जाए, 60 आ जाए, आप आसानी से बना सकते हो। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपसे छूटना नहीं चाहिए, नहीं तो एकदम दौड़ा दौड़ा कर मारेंगे, सोच ले बाबू। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। नेक्स्ट देखते हैं इसका दूसरा सवाल जो कि काफी फेमस सवाल है और काफी इंपॉर्टेंट, कहते हैं ना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको बोल दो तुम लोग, ठीक है। अच्छा ऊपर में लिख देते हैं ना, very very important, most very very important. ये सवाल जो है बहुत ही अच्छा सवाल दिया गया है। क्या दिया हुआ? 306 तथा छह सौ सत्तावन का महत्तम समापवर्त्य, मतलब कि महत्तम समापवर्त्य मतलब कि एचसीएफ दे रखा है। 306 तथा छह सौ सत्तावन का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा, मतलब एलसीएम आपको निकालना है, है ना। एचसीएफ दिया हुआ है, एलसीएम निकालना है। और ये सर ये क्या दिया हुआ है, 306 और छह सौ सत्तावन, तो ये दो संख्या दिया हुआ है। और आपको हम जब एप्लीकेशन पे आप लोग को पढ़ाए थे जब लाइव क्लास, तो वहां पे आप लोग को एक फॉर्मूला बताए थे डियर, क्या था फॉर्मूला? तो दो संख्याओं का गुणनफल, है ना, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर, देखो हम ऐसा बता रहे हैं ताकि आपका ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाए, सब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाए, है ना, इसलिए हम पूरे अच्छे से बनाकर आपको बता रहे हैं, है ना। तो दो संख्या, वरना तुक्का मार दो, तुक्का मारो गलत हो जाएगा, क्योंकि आपके जो एग्जाम है, चाहे बोर्ड एग्जाम चाहे अर्धवार्षिक, जो भी एग्जाम है आपका, यहाँ पे प्रश्न में क्या होता है ना कि कुछ नंबरिंग को चेंज भी किया जाता है, तो फंस जाओगे, सोच लो। तो दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है एलसीएम इंटू एचसीएफ, है ना, ये इसका फॉर्मूला होता है। अब दो संख्या बाबू यहाँ क्या क्या दिया गया है, तो 306 दिया गया है और छह सौ सत्तावन दिया गया है, तो लिख देंगे बराबर में यहाँ लिखेंगे हम एलसीएम इंटू एचसीएफ। बाबू एलसीएम दिया हुआ है, नहीं सर, तो एलसीएम के जगह में हम एलसीएम लिख देंगे। एचसीएफ दिया है, हाँ सर दिया है, कितना दिया है एचसीएफ, 9 दिया हुआ है, तो 9 लिख देंगे। यही था ना महत्तम समापवर्त्य, हाँ बिल्कुल सर। अब यहाँ पे हम लिखेंगे 306 गुना छह सौ सत्तावन। वैसे इसका आंसर मुझे याद है और आप लोग को भी याद होगा, चूंकि इतना बार आप लोग रिवीजन ही कर लिए होंगे। ये 9 बाबू, ये 9 जो है ना इधर आके डिवाइड में हो जाएगा। अब डिवाइड से इसको काटो तो 9 तिया सत्ताईस, कितना बचा बाबू तीन, तीन छत्तीस हो गया, तो 9 चौके छत्तीस, तो चौंतीस, चौंतीस गुना छह सौ सत्तावन कितना हो गया, चौंतीस गुना छह सौ संतावन बराबर एलसीएम। अब चौंतीस और छह सौ संतावन को जब गुना करोगे ना तो आएगा बाईस तैंतीस आठ, ठीक है। मुझे आज से नहीं, मैं जब टेंथ क्लास में था उसी टाइम से ये आंसर मुझे याद है, ठीक है, बाईस तैंतीस आठ, ठीक है। अब मत सोचना कि ऐसे क्वेश्चन आएगा तो बाईस तैंतीस आठ ही आंसर आएगा, हो सकता है नंबरिंग चेंज कर दे, कर सकता है कि नहीं कर सकता, बिल्कुल कर सकता है। तो ये इसका आंसर हो गया बच्चों, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी परम सत्य उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चल आगे बढ़ो, ये तीसरका नंबर वा क्वेश्चन वा का देवल है, तो तीसरका नंबर जो क्वेश्चन देवल है देखो का दिया हुआ है, तो पंद्रह और पच्चीस का एचसीएफ क्या होगा? तो पंद्रह और पच्चीस का एचसीएफ कैसे निकालेंगे सर? ऐसे गुरुजी ऐसे निकलेगा, पंद्रह लिख देना या पच्चीस लिख देना, ठीक है, पंद्रह बराबर कर देना, पच्चीस बराबर कर देना, पंद्रह को तोड़ करके देखना है ना, तोड़ करके देखना, तो तीन गुना पांच लिख सकते हो पंद्रह को, बोले हाँ गुरुजी बिल्कुल लिख सकते हैं, पंद्रह को तोड़ेंगे तो वही आने वाला है, तीन पचे पंद्रह, तीन गुना पांच, अरे हाँ सर। अब देखो पच्चीस को भी तोड़ दो तो पांच गुना पांच, हाँ सर हो गया। अब इसमें जो मिलता है ना बाबू, जो मिलता है, जो कॉमन होता है वही इसका एचसीएफ होता है। तो सर पांच पांच जो है ना कॉमन है, जो दोनों में है, तो दोनों में जो है ना बाबू वह आंसर एकर होता है, वह आंसर होता है। तो ऑप्शन नंबर ए एकर सही उत्तर हो जाता, ऑप्शन नंबर ए। कितना आसान है बताओ, इसी को बोलते हैं लॉलीपॉप क्वेश्चन। क्या कहते हैं? लॉलीपॉप क्वेश्चन, ठीक है। बताओ ऐसे लॉलीपॉप क्वेश्चन क्या आप नहीं बना पाओगे? समझने पे सारे क्वेश्चन लॉलीपॉप हो जाते हैं, अगर ना समझो ना तो पहाड़ लगता है, पहाड़, है ना। आइए चौथा नंबर सवाल देखते हैं, ध्यान देंगे। एक प्रकृत संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम को छोड़ते हुए डैश होता है। मतलब एक प्रकृत संख्या, देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है समझने का प्रयास करो, आंसर तो रट लोगे लेकिन क्वेश्चन समझने का प्रयास करो, क्योंकि हम Mission 2 wale sir जो है ना डायरेक्ट दिमाग में ठोकते हैं, रटवाते नहीं है, है ना, याद रखना। एक प्रकृत संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम को छोड़ते हुए डैश होता है। तो प्रकृत संख्या मान लो कोई भी प्रकृत संख्या, जैसे हम मान लेते हैं यहाँ पर तीस, ठीक है, मान लेते हैं हम यहाँ पर तीस, ठीक है। अब तीस का अभाज्य गुणनखंड कर दो, ठीक है, मैं यहाँ पे करता हूँ तीस का भाज्य, अच्छा यहाँ पे करता हूँ तीस का अभाज्य गुणनखंड, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, दो से तोड़ेंगे तो पंद्रह दूनी तीस, फिर देखो तीन से टूटेगा तीन पचे पंद्रह, यानी कि तीस का जो अभाज्य गुणनखंड हो गया वो हमारा हो गया दो गुना तीन गुना पांच। समझ समझाने के लिए हम इतना बता रहे हैं, ठीक है, समझो पहले। फिर यहाँ पे तीस एक और दे दो और इसको भी फिर से गुणनखंड करो, ठीक है। अगर हम इसको तीन से करते हैं तो दस तीन तीस, और फिर इसको तोड़े तो पांच दूनी दस, तो इसका भी जो अभाज्य गुणनखंड आ रहा है आपका यही आ रहा है, इसका भी जो अभाज्य गुणनखंड आ रहा है वही आ रहा है तीन गुना दो गुना पांच, ठीक है। और एक और मान लो, एक और हम इस तरीके से भी तोड़ सकते हैं, हाँ सर तोड़ सकते हैं, कैसे, पांच से पांच छह तीस, तीन दूना छह, हाँ सर ऐसे भी तोड़ सकते हैं। तो तीस का जो अभाज्य गुणनखंड ऐसे भी हो सकता है, पांच गुना दो गुना तीन। अब क्वेश्चन क्या करा समझो कि एक प्राकृत संख्या अभाज्य गुणनखंड उनके गुणनखंडों के क्रम को छोड़ते हुए क्या होता है, गुणनखंड को क्रम को छोड़ते हुए क्या होता है ये पूछ रहा है। तो हम गुणनखंड यहाँ पे क्या है, दो तीन पांच, तीन दो पांच और पांच दो तीन, ऐसा है कि नहीं। तो इसका जो क्रम हमको ध्यान में नहीं रखना है, क्रम जो है दो तीन पांच, तीन दो पांच, अलग अलग है ना क्रम, तो क्रम को छोड़ते हुए क्या होता है, तो वो अद्वितीय हल होता है, यानी एक ही हल होगा, जो भी होगा उसका जब भी गुणनखंड आएगा बाबू तो यही दो और तीन और पांच आएगा। इसको चाहे एन ए लिख दो चाहे एन ए लिख दो, लेकिन आंसर वह यह आने वाला है। तो वही बोल रहा है गुणनखंडों को क्रम को छोड़ते हुए उसका हल क्या होता है, तो अद्वितीय होता है, मतलब एक ही हल होता है उसका, है ना। चाहे दो एन ए लिख दो, चाहे पांच यहाँ लिख दो, चाहे यहाँ दो लिख दो, यहाँ तीन लिख दो, लेकिन सब एक गुना करेंगे तो तीस से आने वाला है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, अद्वितीय, मतलब इसका जो हल होगा ना अद्वितीय। क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। दिया हुआ द्विघात बहुपद होगा जिसके शून्यांकों का योग अंडर रूट टू और गुणनफल एक बटा तीन है, ठीक है। गुणनखंड क्या है, गुणनफल एक बटा तीन। अब यहाँ पे देखो चार ऑप्शन में कौन सा सही होगा, तो ध्यान देखो शून्यांकों का योग मतलब alpha plus alpha plus beta दे रखा है, शून्यांकों का योग मतलब अल्फा प्लस बीटा ये दे रखा है अंडर रूट टू, और अल्फा इंटू बीटा भी दे रखा है, कितना दे रखा है, तो एक बटा तीन। बोलेंगे सर आप सब बना दे रहे हैं सर, ठीक नहीं मार रहे हैं सर। अरे बाबू समझा रहे हैं ना। <laughs> चलो तो यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे द्विघात बहुपद पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, द्विघात बहुपद। द्विघात बहुपद इसका एक फॉर्मूला होता है, है ना, द्विघात बहुपद का एक फॉर्मूला होता है कि x square minus alpha plus beta x, ये आपको हम पढ़ाए थे, है ना, याद करो जब हम लाइव क्लास ले रहे थे जो ये बताए थे हम ये सारे चीजों, ठीक है, ये जितने चैप्टर्स हुए हैं सब, है ना। आइए एक्स स्क्वायर यहाँ पे लिख देंगे, माइनस डालेंगे alpha plus beta, alpha plus beta कितना दिया हुआ है बाबू, तो अल्फा प्लस अंडर रूट टू दिया हुआ है, तो अंडर रूट टू लगा देंगे, एक्स लगा देंगे, प्लस अल्फा इंटू बीटा एक बटा तीन दिया हुआ है तो एक बटा तीन लगा देंगे। अब ये तीन को तो हटाना पड़े चूंकि बट्टा में है ना, इसके नीचे दे दो वन, इसके भी नीचे दे दो वन, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ पर तीनों का जब एलसीएम लेंगे एक एक तीन का तो तीन हो जाएगा, एक को कितना पड़ेगा तीन आएगा तो तीन बार पढ़ोगे, तीन को एक्स स्क्वायर से गुना करोगे तो तीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस एक को कितना पड़ेगा तीन आएगा तो तीन बार, और तीन को अंडर रूट टू एक्स से गुना करेंगे तो three under root two x हो जाएगा, प्लस थ्री को एक बार और एक को एक से गुना करेंगे एक, जीरो हो गया। अब देखो ये जो तीन जो है ना बट्टा में है, क्या है बाबू, बट्टा में, और ये अगर इधर चला जाता है बराबर का इधर तो क्या हो जाएगा, गुना में हो जाएगा, किसमें हो जाएगा, गुना में हो जाएगा, है ना, गुना में हो जाएगा। तो फिर हम इसको क्या करेंगे, हाँ गुना में जब हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या बचेगा, three x square minus three under root two plus one, यही इसका आंसर हो जाएगा। क्योंकि ये थ्री को इंटू से गुना, ये जो इधर जीरो है इसको गुना करेंगे तीन से तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो गया, three x square minus three under root two plus one. तो देखो बाबू कहाँ आंसर, जल्दी से बताओ, कमेंट करो जल्दी फटाफट। ऑप्शन नंबर ए इसका, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। क्या दिया हुआ है कि यदि a x square plus b x plus c के शून्यांक अल्फा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा। दो सूत्र आपको बहुत ही ध्यान से रखना याद, एक होता है अल्फा प्लस बीटा और एक होता है alpha into beta. Alpha plus beta का जो फॉर्मूला होता है माइनस बी बाय ए होता है, याद रखना बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। अल्फा इंटू बीटा का फॉर्मूला होता है सी बाय ए होता है। ठीक है, जो बच्चे क्लास किए होंगे उनको नया नया नहीं लग रहा होगा, और जो बच्चे पूरे पूरे छह महीना फांकी मारे हैं उनको लग रहा होगा कि भाई नया नया है, सारे फार्मूला को याद करना पड़ेगा। लेकिन ये सब फार्मूला याद करने का जरूरत ही नहीं था, अगर आप पहले से पढ़ करके आते तो ऐसे याद रहता ये सब, है ना, समझ में आया? तो ये याद रखना। अब यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा पूछ रहा है तो b minus b by a, तो देख लीजिए कहाँ पर है ऑप्शन, तो ऑप्शन नंबर ए में इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल। देखो काफी काफी लॉलीपॉप, ये बच्चा सवाल, बच्चा सवाल है, इसको इसको कहते हैं हम लोग बच्चा सवाल। ये बच्चा बच्चा लोग भी बना देगा, है ना, जो वन क्लास में होगा ना वो भी बना देगा, खाली एक बार अगर समझा देंगे तो। तो देखो ये क्या होता है, ये होता है एक्स अक्ष, अरे भैया लाल कलर में आ जाओ ना, ये होता है एक्स अक्ष जिसको हम लोग कहते हैं क्षैतिज रेखा, ये होता है वाई अक्ष जिसको हम लोग कहते हैं ऊर्ध्वाधर रेखा, खड़ा वाला लाइन को ऊर्ध्वाधर और सोया वाला लाइन को क्षैतिज रेखा। याद रखना जो भी हम एक्स्ट्रा चीज बताते हैं ना तो वो भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। क्यों महत्वपूर्ण होता है? क्योंकि हो सकता है ऐसा बोल देगा कि कार्तीय तल में क्षैतिज रेखा एक्स वा, एक, एक्स अक्ष वाले रेखा को क्या कहते हैं, ऑप्शन रहेगा क्षैतिज, ऊर्ध्वाधर, लंबवत, इनमें से कोई नहीं, तो क्या मारोगे, सीखोगे तब ना। चलो तो यहाँ देखो एक्स हो गया, ये वाई हो गया। अब देखो यहाँ पे पी एक्स बोल रहा है ना, तो देखना है कि ये जो रेखा गया है वो कहाँ पर गया, ऐसे गया कि क्या एक्स में एक बार भी कटा है, तो बोलेंगे ना गुरुजी एक बार भी नहीं है, एक्स में नहीं कटा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अब यही चीज हम एक और क्वेश्चन देते हैं आप लोगों को, ठीक है। मान लो कि ये वाई अक्ष है और ये एक्स अक्ष है, ठीक है, वाई अक्ष है, और इस तरीके से एक लाइन दिया हुआ है, तो बताओ इसका पी एक्स कितना होगा, इसका पी एक्स का शून्यांक कितना होगा ये बता दो, कमेंट करो जल्दी से कि सेवन का आंसर जो है वो कितना होगा। मतलब सेवन का तो जी ए हो जाएगा, लेकिन हमने जो होमवर्क दिया उसका आंसर कितना होगा, ये एक्स में कितना बार कटा है वो आपको बताना है, वही आंसर होगा। चलिए कमेंट करो फटाफट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल में कि समीकरण युग्म।
A X, A one X, B one Y और सी वन जीरो है ना, X A two, A two X है ना, बी टू वाई और सी टू बराबर जीरो। अगर यहाँ पर ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू और C one is not equal to C one by C two, तो उस समीकरण का कौन सा हल होगा? याद रखना डियर, यहाँ पे क्या पूछ रहा है सवाल कि ए वन बटा A two is equal B one बटा बी टू और C one is C one बटा C two is not equal, मतलब कि ए वन ए टू और बी वन बटा बी टू जो है बराबर है, लेकिन सी वन बटा सी टू जो है वो इन दोनों से बराबर नहीं है। तो ये क्या होगा? अद्वितीय हल होगा, अनेक हल होगा या कोई हल नहीं होगा? तो मेरे डियर यहाँ पे आप लोग का ना तीन, तीन कंडीशन होता है। कौन कौन सा कंडीशन? मैं तीनों कंडीशन को एक बार लिख देता हूं ताकि आपको याद हो जाए। एक होता है पहला कंडीशन ए वन बटा ए टू बी वन बटा B two is not equal, इन ये दोनों बराबर नहीं होता है, ठीक है, यही ना, ए वन बटा ए टू और बी वन बटा बी टू बराबर नहीं होता है। दूसरा कंडीशन होता है ए वन बटा A two is equal to B one बटा बी टू और सी वन बटा सी टू, ये तीनों जो होता है बराबर होता है, ये दूसरा कंडीशन होता है। तीसरा कंडीशन ऐसा होता है कि ए वन बटा ए टू बी वन बट बी वन बटा बी टू जो है ये दोनों जो होता है मिलता है, लेकिन सी वन बटा सी टू जो है ये नहीं मिलता है। तो ये तीन कंडीशन होता है। तो पहला कंडीशन में क्या होता है कि जब ए वन बटा ए टू और बी वन बटा बी टू नहीं मिलेगा तो उसको हम लोग कहते हैं अद्वितीय हल। क्या कहते हैं? अद्वितीय हल। अद्वितीय हल मतलब इसका एक ही हल होगा, है ना, और इसका अनेक हल। सिंपल सा लग रहा है ना, सब बराबर है, मतलब अनेक हल होगा। क्या होगा? अनेक हल। और उसके बाद यहाँ पे देखिए A one A two B one B two B two match करे, लेकिन सी वन बटा सी टू नहीं मैच करे, तो क्या करेंगे? कोई हल नहीं। क्या होगा? कोई हल नहीं। ठीक है, अब देखो आप, आप आसानी से बता सकते हो कौन सा इसका आंसर हो जाएगा। तो सर इसका आंसर जो होगा ना सी नंबर होगा। सर इसका आंसर जो होगा ना सी नंबर होगा। तो हाँ बाबू सी होगा आंसर, है ना, कोई हल नहीं हुआ क्योंकि ए वन बटा ए टू में और बी वन बटा बी टू बराबर था, लेकिन सी वन बटा सी टू बराबर नहीं था, तो उसको कोई हल नहीं होगा। अब देखो इसको थोड़ा सा हम और विस्तार से बता देंगे ताकि इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे वो आपसे बन जाने वाला है। आइए, ये हमने फॉर्मूला पहले लिख करके रखा है, ये ध्यान देंगे कि इसका तीन कंडीशन होता है मेरे डियर, ठीक है, तीन कंडीशन होता है। कौन कौन सा कंडीशन? पहला कंडीशन जब ए वन बटा ए टू बी वन बटा बी टू बराबर ना हो। दूसरा कंडीशन होता है A one A two B one B two, जो वही तीनों कंडीशन जो अभी हम पीछे लिखवाए है ना, बराबर हो, और A one A two B one B two जो है मैच करे, लेकिन सी वन बटा सी टू बराबर ना हो। तो देखो तीनों कंडीशन में क्या क्या है, इसको याद अगर कर लेते हो आप, अगर दिमाग में रख लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला यहाँ से। देखो जब ए वन बटा ए टू बी वन बटा बी टू मैच नहीं करे तो हम बोलेंगे कि वो क्या होगा, समीकरण का केवल एक यानी अद्वितीय हल होगा। क्या बोलोगे कि अद्वितीय हल होगा। उसके बाद सब बराबर जब हो जाएगा तो हम क्या बोलेंगे, अनेक हल होगा। क्या बोलोगे, अनेक हल होगा। और जब A one A two B one B two बराबर हो लेकिन सी वन सी टू तो कोई हल नहीं होगा। ये तो हम अभी आप लोग को बता दिए। लेकिन और दूसरा में A one A two B one B two जो है बराबर ना हो तो वो संगत होगा, उसका हल क्या होगा, संगत होगा। और सब बराबर होगा तो भी उसका हल क्या होगा, संगत होगा। और जब A one A two B one B two बराबर हो लेकिन सी वन सी टू बराबर ना हो तो वो असंगत होगा। तो याद रखने का, याद रखिएगा A one A two B one B two बराबर ना हो तो संगत होगा, सब बराबर हो तो भी संगत होगा, लेकिन फर्स्ट बराबर हो लास्ट बराबर ना हो तो असंगत होगा, याद रखेंगे। तीसरा चीज कि अगर A one A two B one B two बराबर ना हो तो हम कहेंगे आलेख एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा। क्या कहोगे, आलेख एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा। और जब सब बराबर हो तो आलेख क्या होगा, संपाती होगा। इसको भी हम समझा देते हैं। आलेख एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा यानी कि इसका एक ही हल होगा। दूसरा आलेख संपाती होगा मतलब कि एक रेखा ऐसे जाएगा और उसी के ऊपर एक और रेखा जाएगा, उसी के ऊपर क्या जाएगा, एक और रेखा जाएगा, तो ये संपाती हो जाएगा। मतलब इसके अनेक हल हैं, कहीं पे टच हो रहा है, हर जगह टच हो रहा है, मतलब अनेक हल होगा, समांतर होगा। तीसरा क्या है कि A one A two B one B two बराबर हो लेकिन सी वन सी टू बराबर ना हो तो ये क्या होगा, समांतर होगा, यानी कि ऐसा और ऐसा, मतलब इसमें एक कोई भी हल नहीं होगा, टच ही नहीं कर रहा है हल होगा, टच ही नहीं कर रहा है तो हल होगा नहीं होगा। तो ये इसको आप स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लो, समझ लो, अच्छे से कॉपी में लिख लो, क्योंकि यहां से आपके प्रश्न दो तीन ठो बन जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट सवाल पे कि समीकरण युग्म दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर जीरो है, थ्री एक्स प्लस नाइन वाई और बराबर बी प्लस बीस है और द्वारा निरूपित सरल रेखाएं क्या होगी, संपाती होगी, प्रतिच्छेदी होगी, समांतर होगी, लंबवत होगा। चलिए सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पर क्या है, two x minus three y और बराबर में जीरो है। यहाँ पे दूसरा क्या है, three x plus four y और प्लस में जी बीस है बराबर में जीरो है, यही है ना। चलिए अब हम लोग वही जो फॉर जो कंडीशन था वो कंडीशन को अप्लाई करते हैं यहाँ पर, और अप्लाई करने के बाद हम लोग देखेंगे कि बराबर है <laughs> कि नहीं है बराबर। ठीक है, चलो तो यहाँ पे एक फार्मूला क्या होता है, ए वन बटा ए टू है ना, ये कितना दिया हुआ है, ए वन कितना है बाबू, देखो एक चीज ध्यान रखना, ये ए वन हो जाएगा तो ये ए टू हो जाएगा। ठीक है, तो समीकरण हो ना नीचे लिख देते तब तो नहीं दिक्कत नहीं होगा, आप लोग तब कंफ्यूज नहीं करोगे आप लोग। इस समीकरण को उठा करके आप यहाँ रख देते हैं, अब ठीक है ना। हम्म। अब ये ए वन बटा ए टू बराबर ए वन ये होगा टू है ना, मतलब एक्स के पहले जो होगा ए वन, ठीक है, और यहाँ जो नीचे दूसरा समीकरण होगा एक्स के पहले वो ए टू हो जाएगा। ए वन बटा ए टू, ए वन कितना है दो और ए टू कितना है तीन है। फिर इसी प्रकार से हम लोग क्या करेंगे, बी वन है ना, बी वन निकालते हैं तो बी वन बटा बी टू, तो आपका वाई से पहले जो होता है वो बी वन होता है, ठीक है, तो ये आपका बी वन हो जाएगा थ्री और नीचे वाला दूसरा समीकरण में बी टू हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपका ये चार। अरे भैया तो शुरू में तो बराबर नहीं मैच कर रहा है, हमको लग रहा है ए वन ए टू और बी वन बी टू जो है वो मैच ही नहीं कर रहा है, बराबर हो रहा है क्या? नहीं सर ये बराबर नहीं हो रहा है। तो जब बराबर नहीं हो रहा है यानी पहला कंडीशन है, और पहला कंडीशन में हम क्या बोले थे कि आलेख प्रतिच्छेद करेगी। देख सकते हैं आप पीछे कि जब A one A two B one B two बराबर ना हो तो आलेख क्या होगा, प्रतिच्छेद करेगा। देखो लिखा हुआ है ना प्रतिच्छेद, हाँ बिल्कुल है ना, समान संपाती समांतर तो नीचे वाला में था प्रतिच्छेद, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल परम सत्य उत्तर हो जाएगा।
ठीक है, हाँ चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल। मेरे डियर, इससे पहले मैं बता दूं, इस सवाल को करने से पहले कि हमारा एप्लीकेशन जो है उसमें लाइव क्लासेस सात बजे डेली चलती है, ठीक है, सात बजे क्लास चलता है। अगर उसमें आप ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर हमसे आप लाइव क्लास पढ़ना चाहते हैं, अगर हम मेरा समझाया हुआ आपको अच्छा लगता है, ठीक है, कि तो फिर आप हमसे लाइव क्लास में जुड़ सकते हैं। हमारा एप्लीकेशन का जो नाम है, ऐप नेम जो है आपका, लिख देता हूं मैं यहाँ पर, Mission2 वाले सर। क्या नाम है? Mission2 वाले सर। जाके प्ले स्टोर पे सर्च करना ये वाला और आपको मिल जाएगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड करना, अपना नंबर डालना, ओटीपी डालना और अपना नाम लिखना, उसके बाद आपका चालू हो जाएगा। उसके बाद आप कोई भी कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, परचेस करेंगे, मिनिमम, बहुत मिनिमम फी है, ठीक है, हजारों बच्चे पढ़ रहे हैं, आप भी चाहते हैं तो आप भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से फिर अपना क्लास कर सकते हो। बाकी कोई भी दिक्कत है वहाँ पे चैट का ऑप्शन है, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं, हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है, ठीक है, उस पर भी आप मैसेज करते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। नंबर मैं लिख देता हूँ एक बार, हेल्पलाइन नंबर, ठीक है, ताकि किसी को दिक्कत ना हो, चौरानवे इकतीस बहत्तर नब्बे अंठानवे, ठीक है। चलो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग सभी सवालों को देखते हैं फटाफट। अरे भाई हाँ, आइए, प्रश्न क्या दिया है कि c के किस मान के लिए समीकरण युग्म का सी एक्स माइनस वाई बराबर जी दो और c x minus two y बराबर फोर का अनंत हल होगा। अनंत हल होगा मतलब कि अनेक हल। कब होगा अनेक हल? अनंत हल का जो है, चूंकि अनंत हल है ना, लिखेंगे अनंत हल, अनंत हल, अनंत हल कब होगा, अनेक हल कब होगा? आपको हम पिछले कंडीशन में लिखवाए थे कि अनेक हल जो होगा वो किसमें होगा, जब A one A two B one B two C one C two सब बराबर होगा। यानी कि यहाँ लिख देंगे अनेक हल कब होगा, जब ए वन बटा ए टू और बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो चलिए पहले देखते हैं हम लोग दोनों समीकरण को लिख लेते हैं। यहाँ पर क्या है, सी एक्स माइनस वाई बराबर दो और दूसरा समीकरण है six x minus two y और बराबर में चार, ठीक है। तो ये आप देखिए, ये ए वन, देखो देखो ये A one A two B one B two C one C two. चलिए मिलाते हैं, हाँ यहाँ लिखते हैं, ए सीधा जान जी, ए भैया ए भैया हाँ भैया कैसे हो रहा है जी, ऐसे देखो ए वन के जगह क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, क्योंकि एक्स के पहले सी, ए टू के जगह क्या होगा, सिक्स हो जाएगा बराबर, बी वन के जगह क्या होगा, वाई है सर, अरे वाई के पहले क्या छुपा होता है, एक छुपा होता है, तो एक हो जाएगा, तो माइनस एक है तो माइनस एक डालेंगे, और बी टू के जगह में माइनस टू, माइनस माइनस कट जाएगा, मतलब एक बटा दो, इधर आ जाओ तो दो बटा चार, अच्छा दो बटा चार, इसको भी अगर काटेंगे तो कितना हो जाएगा एक बटा दो, यानी कि यहाँ पे एक बटा दो एक बटा दो, दोनों जगह एक बटा दो एक बटा दो है। हमको यहाँ पे भी एक बटा दो लाना है, जो कि सी के जगह में हम क्या रखें, सी के जगह में हम क्या रखें जो कि हम एक बटा दो लाएं। तो सर सी के जगह में ना तीन रख के देखिए, अगर हम सी के जगह में हम तीन रखते हैं, तीन रखते हैं सी के जगह में, तो कितना हो जाएगा तीन एक तीन और तीन दूनी छः, एक बटा दो एक बटा दो एक बटा दो, यानी तीनों बराबर हो गया। ठीक है, यानी कि सी के जगह में हम तीन रखेंगे तो तीन रखेंगे तो ऑप्शन कहाँ पे है तीन, तो सर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे हम लोग। समीकरण युग्म टू एक्स माइनस वाई बराबर पांच है और three x plus two y बराबर चार है, तो क्या हल होगा? अरे भाई बहुत ही आसान सवाल, लॉलीपॉप सवाल है ना। क्या लिखा भाई टू एक्स माइनस वाई बराबर पांच है, है ना, विलोपन विधि से सॉल्व कर दो इसको, three x plus two y बराबर चार है। ठीक है, इसके नीचे लाइन दे दो। अच्छा लाइन देने से पहले ना देखो कोई बराबर नहीं है, तो बराबर करने के लिए इसको समीकरण वन, इसको समीकरण टू, है ना, गुना करेंगे। किसको गुना करेंगे, जो माइनस प्लस पहले से है। तो देखिए ऊपर देखो तिरछिया गुना हो जाएगा, मतलब कि दो को ऊपर से गुना कर दो और y के पहले कुछ नहीं है तो वन, वन से गुना कर देंगे नीचे। चलो गुना करते हैं, अब दो जो है ना पूरे ऊपर से गुना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा two x minus two y बराबर पाँच दूनी दस, कितना हो जाएगा तो बाबू पाँच दूनी दस, इधर नीचे गुना कर दे तो तीन एक तीन एक्स हो तो और प्लस दो दो वाई हो जाए तो इधर चार एक चार वाई हो जाए। देखो अब इसके नीचे हम लाइन देंगे, ठीक है, और लाइन के बाद हम साइन चेंज करेंगे, लेकिन साइन चेंज करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि ऐसे कट जा रहा है भाई, दो वाई प्लस में दो वाई माइनस में कट गया। यहाँ पे क्या है दो एक्स तीन एक्स, दो एक्स तीन एक्स कितना हो जाएगा पांच एक्स बराबर, इधर सही जा रहे हैं ना जी हम, रुको जी, तीन एक तीन, दो चार एक चार, ठीक है, दो दूनी चार, अरे भैया वही तो हमको लगा कुछ गड़बड़ है इसमें, कट ही नहीं रहा था। यहाँ पे चार ना होगा जी, देख लो दो दूनी चार एक्स कितना हो जाएगा चार एक्स। चलो अब चार तीन कितना हो जाएगा सात एक्स, और यहाँ पे जोड़ देंगे तो सात चार चौदह, दस और चार चौदह, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा चौदह बटा सात। तो एक्स का मान जो हो गया वो कितना निकल गया दो निकल गया। जब एक्स का मान दो निकल गया तो वाई का मान नहीं निकाल सकते हैं? अरे हाँ गुरुजी निकल जाएगा, कैसे निकलेगा बाबू? देखो कोई भी एक समीकरण को उठा लो, जैसे कि हम इसी को उठा लेते हैं टू एक्स माइनस वाई बराबर पाँच, पहला समीकरण को ही, इसी में हम लोग क्या करेंगे एक्स का मान को पुट कर देंगे। तो टू इंटू एक्स का मान कितना है दो है, माइनस वाई बराबर पाँच, तो कितना हो जाएगा दो दूनी चार माइनस वाई बराबर पाँच, तो माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा पाँच माइनस चार। अब पाँच में से चार घटे भी बाबू कितना बचता तो एक बचता, ये माइनस वाई है तो इधर माइनस कर दो, है ना, तो माइनस वन, यानी कि x का मान दो और y का मान माइनस वन कहाँ पे है, तो गुरुजी ए में है, तो ए में डाल दो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे हम लोग। वह रैखिक समीकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता क्या कहलाता है? तो जिसका कोई हल नहीं होता वो क्या कहलाता है? तो वो असंगत कहलाता है। बड़े बड़े अक्षरों में आप लिख सकते हो कि जिसका कोई हल नहीं होता वो असंगत होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका परम सत्य उत्तर हो जाएगा, है ना। जिसका कोई हल नहीं होता वो असंगत होगा। संगत कब होगा? जिसमें, जिसमें क्या होगा, अद्वितीय हल होगा और जिसमें अनेक हल होगा। लेकिन कोई हल नहीं कब होगा? जब असंगत होगा। ठीक है, ये तीसरा कंडीशन है, देख सकते हैं आप, तीसरा कंडीशन, कोई हल नहीं होगा किसमें? असंगत, है ना। देख सकते हैं तीसरा कंडीशन ब्लू कलर का। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग, तेरह बारह हो गया था ना, अच्छा बारह हो गया था, तेरह में आ जाओ। क्या है यहाँ पर कि समीकरण युग्म x प्लस वाई बराबर नौ है। अरे बहुत ही आसान सवाल दे दिया जी, ये तो एकदम बोलते हैं ना इसको हलवा है, हलवा। X प्लस वाई बराबर नौ और यहाँ पे देखो <laughs> एक, एक्स माइनस वाई बराबर वन, देखो ये कट गया, <laughs> two x x two x बराबर नौ एक दस, ठीक है, एक्स बराबर कितना हो जाएगा दस बटा दो यानी कि पाँच, एक्स बराबर पाँच हो गया। ऑप्शन में देख लो एक्स बराबर पाँच आ ही रहा है एक तो। अच्छा वाई भी मान निकाल ही लो एक बार, है ना। तो जैसे इसमें ही ले लेते हैं हम, पहला समीकरण को ले लेते हैं, ले लिए। अब x का मान बैठा देंगे पाँच प्लस वाई बराबर नौ, तो y बराबर कितना हो जाएगा नौ माइनस पाँच, तो नौ में से पाँच घटाएंगे तो कितना बचेगा, चार बचेगा। ठीक है, यानी x का मान पाँच, y का मान चार, x का मान पाँच, y का मान चार। अब जब इसको आप निर्देशांक में लिखते हैं तो ऐसे लिखा जाता है, पहले x का मान बाद में y का मान। तो पाँच और चार कहाँ पे, option number C, option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बाबू नेक्स्ट सवाल पे। निम्नलिखित में से कौन द्विघात समीकरण है? देखो ये सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है। द्विघात समीकरण का जो मानक रूप होता है वो पिछले वीकली टेस्ट में भी आया था आप लोग का सवाल। जो मानक रूप होता है उसका होता है a x square plus b x plus c, ये बराबर जीरो, ये आपका मानक रूप होता है। इस रूप में होना चाहिए द्विघात समीकरण। तो चेक करते हैं कौन कौन सा इस रूप में होता है। पहला समीकरण को, पहला ऑप्शन को उठाते हैं। तो देखो x x को गुना करेंगे कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। x को तीन से गुना करेंगे तो तीन एक्स हो जाएगा। इधर आ जाओ, बराबर एक्स स्क्वायर माइनस सात, एक्स स्क्वायर माइनस सात। अब देखो ये एक्स स्क्वायर इधर भी, एक्स स्क्वायर इधर भी है। अगर एक्स स्क्वायर दोनों साइड प्लस में है, अगर ये इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, मतलब खत्म हो जाएगा। ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर काट दो डायरेक्ट। क्यों काटे? क्योंकि आपको पता है कि एक्स स्क्वायर लेफ्ट वाला राइट के साइड चला जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा। अब एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर को घटाओगे तो खत्म होगा कि नहीं होगा? हाँ सर खत्म होगा, इसलिए हम डायरेक्ट काट दिए। और ध्यान रखें द्विघात समीकरण तभी होगा जब उसमें एक्स स्क्वायर होगा, तो इसमें एक्स स्क्वायर तो खत्म हो गया, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो कैंसिल कट गया। दूसरा ऑप्शन को उठाते हैं हम लोग, बी नंबर को। क्या दिया हुआ है, x प्लस वन का होल स्क्वायर, यानी x है ना, बी नंबर वाला उठा रहे हैं हम लोग।
x plus one का होल स्क्वायर, मतलब इसको तोड़ो ए प्लस बी का होल स्क्वायर में, तो a square plus two a b two into x two a b a b, a के जगह में एक्स और बी के जगह में वन और प्लस वन का स्क्वायर, इधर बराबर दे दो एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स। इसमें भी तो देख सकते हैं आप डायरेक्ट कट जा रहा है एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर, ये भी ऑप्शन क्या हो गया, कट गया, खत्म खत्म, चूंकि एक्स स्क्वायर बच नहीं रहा है। तीसरा ऑप्शन देख लेते हैं, मे भी हमको लगता है तीसरा आंसर आना चाहिए <laughs> है ना। क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है ना, इसको भी तोड़ेंगे एक्स स्क्वायर, अभी जस्ट तोड़े ना जी, a plus x plus one का होल स्क्वायर में, हाँ तोड़े थे, वही लिख दो सामने same to same, two x into one plus one का स्क्वायर, और इधर हो जाएगा दो को एक्स से गुना करेंगे तो दो एक्स, और दो को तीन से गुना करेंगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा, माइनस छः, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तो कट ही नहीं रहा है, क्या एक्स स्क्वायर कट रहा है, नहीं कट रहा है, तो देख तो इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स को गुना करेंगे तो दो एक्स और प्लस वन वन जा वन और बराबर में टू एक्स माइनस सिक्स। देखिए टू एक्स से टू एक्स कट रहा है, लेकिन एक्स स्क्वायर तो बचा ही रह रहा है ना, बिल्कुल सर। इधर आ जाओ, प्लस एक हो जाएगा, ये माइनस में छः है, इधर आके आपका प्लस में छः हो जाएगा, बराबर में जीरो, यानी कि एक्स स्क्वायर प्लस सेवन इसका आंसर हो जाएगा। और ये देखो ये एक्स स्क्वायर में है, ये एक्स स्क्वायर में है, ये किस रूप में है, a x square plus c के रूप में है, और जब इस रूप में है तो हम इसको कहेंगे द्विघात समीकरण है। देखो जब एक्स स्क्वायर नहीं रहेगा ना तब तुम लोग बोल देना इसको द्विघात समीकरण नहीं, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, यदि विविक्तर डी बड़ा है किससे, जीरो से, तो मूल होगा, ठीक है। हम इस तीन को इसका बता देते हैं, उसके बाद आप लोग देखना कि जब डी बड़ा हो जीरो से, ठीक है, जब डी बड़ा हो जीरो से, यानी कि डी का मान पॉजिटिव आए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ये आए, तो हम इसको बोलेंगे कि इसका जो हल होगा वो वास्तविक होगा। क्या होगा, वास्तविक होगा। अरे भैया वास्तविक होगा और क्या होगा, अलग अलग होगा, भिन्न भिन्न बोल सकते हैं, है ना, एवं भिन्न भिन्न भी हो सकता है या फिर अलग अलग भी बोल सकते हो, भिन्न मतलब अलग ही होता है। और जब डी का मान जीरो के बराबर आएगा तो वास्तविक तो होगा भैया, वास्तविक तो होगा, लेकिन क्या होगा, समान आएगा, उसका जो जो वैल्यू आएगा, दोनों मूल आएगा वो समान आएगा। और जब d का मान जीरो से छोटा हो, क्या हो, जीरो से छोटा मतलब कि ऋणात्मक हो, माइनस में आ जाए, अगर माइनस में आ जाए, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे कि इसका हल ही नहीं होगा, हल नहीं, सिंपल सा। इसमें क्या लिख देंगे, हल नहीं होगा, वास्तविक नहीं होगा, जो भी आप लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। तो ये तीन कंडीशन को आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो पहले ले लो, ठीक है।
है ना। और एक चीज इसको अगर दूसरा रूप में देखना चाहे तो ऐसे बोल सकते हो कि d का मान जब धनात्मक में आ जाएगा तो हमारा वास्तविक और भिन्न होगा, d का मान जीरो के बराबर आ जाएगा तो वास्तविक एवं समान होगा, और d जब माइनस में आ जाएगा तो हम क्या बोलेंगे, उसका हल नहीं होगा, याद रखना, ठीक है। विविक्तर यही कहता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो आपका देख सकते हैं d जो है बड़ा है किससे, जीरो से, है ना, जिधर मुंह खुला रहता है वो बड़ा होता है, तो बड़ा है तो ये क्या हो जाएगा, वास्तविक और भिन्न, यानी कि option number option number A इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल। द्विघात समीकरण x square plus x minus one का मूलों की प्रकृति क्या होगी। तो इसमें भी हम लोग को क्या करेंगे, पहले d का मान को ज्ञात करना पड़ेगा। जब d का मान ज्ञात कर लेंगे तब हम लोग देखेंगे कि कौन सा तीनों कंडीशन में कौन सा मैच हो रहा है हमारा, ठीक है। आइए तो d का मान निकालते हैं हम लोग। अच्छा, d का फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है b square minus four A C, ये फॉर्मूला होता है। अब देखो बाबू एक चीज ध्यान रखना, जो क्वेश्चन दिया वो पहले उसको समझ लो। X square minus plus x और माइनस में वन बराबर जीरो। देखो एक्स स्क्वायर पहले क्या है, एक्स स्क्वायर के पहले कुछ हो नहीं, तो इसका मतलब वन है, वन छुपा हुआ है। एक के पहले क्या है, कुछ नहीं, तो इसके ऊपर भी वन छुपा हुआ है, है ना। और ये होता है ए, ये होता है बी और ये होता है लास्ट वाला सी, अचर पद सी होता है, ठीक है। तो अब इसी पे हम लोग बैठाएंगे। बी, बी कितना दिया हुआ है, तो एक्स के पहले क्या है वन, तो वन का स्क्वायर इसका मतलब माइनस चार इंटू ए का मान, तो सर एक्स स्क्वायर के पहले ए होता है तो वन इंटू सी का मान तो माइनस वन, तो माइनस वन लिख देंगे, बराबर एक का स्क्वायर एक होगा और चार एक का चार minus plus minus minus plus यानी कि चार, यानी कि डी का मान जो हो गया वो कितना आ गया, पांच आ गया, है ना। डी का मान क्या आ गया, पांच आ गया, यानी पॉजिटिव आ गया, क्या आ गया, धनात्मक आ गया, यानी कि ये जीरो से क्या है, बड़ा है। डी का मान जो है ये जीरो से क्या है, बड़ा है, इसका मतलब इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, वास्तविक और भिन्न, वास्तविक और भिन्न तो नहीं है, वास्तविक और असमान, वही अलग अलग है ना, वास्तविक और असमान, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। समझ में आया बाबू, ऐसे बनाए पड़ता, मेहनत करे पड़ेगा। आगे देखते हैं सत्रह नंबर सवाल देखो कितना आसान है। So x x square plus b x plus c के दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे। कब होंगे वास्तविक मूल, दो भिन्न वास्तविक मूल, जब डी क्या हो, डी बड़ा हो, किससे, जीरो से, क्या हो, बड़ा हो, है ना। अब देखो ये तो कहीं ऑप्शन में नहीं है, लेकिन इसी को हम लोग देखो बदल सकते हैं। डी का फॉर्मूला क्या क्या बताए थे अभी हम, b square minus four A C, और ये एरो का दे दो, ऐसे दे दो, मतलब ये डी का मान है b square minus four A C, और ये तो जीरो से बड़ा है, यानी कि देख सकते हैं ऑप्शन नंबर कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितना आसान है ना, बिल्कुल आसान है बाबू, बिल्कुल आसान। वास्तविक और समान बोलता तो डी का मान जीरो होता बराबर में, ठीक है। चैप्टर्स जो पढ़े होंगे तुमको तो मजा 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 मजे आ रहा होगा ना। नेक्स्ट सवाल देखते हैं यहाँ पर अट्ठारह नंबर क्या दिया हुआ है, द्विघात समीकरण x square minus x plus तीन का विविक्तर क्या होगा। विविक्तर निकालने बोल रहा है, यानी डी का मान पूछ रहा है, तो डी का फॉर्मूला क्या होता है, तो sir b square minus four A C होता है।
तो b है ना, तो x के पहले क्या है, वन है, माइनस वन, तो माइनस वन का कर देंगे square, minus four a c, a के जगह में कितना है, एक्स स्क्वायर के पहले कुछ है नहीं है सर, तो एक डाल दो। सी कितना है, तो सी के जगह में तीन है सर, तीन डाल दो, ठीक है। यहाँ पे एक का स्क्वायर करेंगे तो एक हो जाएगा, माइनस चार तिया बारह, अब एक में से बारह घटाओ कितना बचेगा, माइनस ग्यारह, तो कहाँ पे माइनस ग्यारह, तो सर ऑप्शन डी में, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग यहाँ पर कि यदि द्विघात समीकरण दिया हुआ है x square minus four x plus k, तो मूल समान हो तो के का मान क्या होगा। तो मेरे डियर मूल समान कब होता है, जब डी का मान जीरो होता है, है ना। डी का मान क्या होता है, जीरो होता है। और डी का फॉर्मूला क्या होगा, तो डी का फॉर्मूला होगा b square minus four a c बराबर में जीरो, ठीक है। एकदम सेम वही उतार दिए हम, डी के फॉर्मूला लिख दिए। अब बी स्क्वायर, बी के जगह कितना है, चार है सर, माइनस चार, तो माइनस चार का कर दो बाबू square, minus four a c, a के जगह में डाल दो यहाँ पर एक्स स्क्वायर के पहले क्या वन, इंटू सी के जगह में कितना है, तो सी के जगह में सर के है सर, तो के लिख दो ना बाबू, क्या टेंशन लेता है। अब चार का स्क्वायर करेंगे माइनस चार का तो सोलह हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस खत्म हो जाता है। चार को के वन से और के से गुना करेंगे तो चार के हो जाएगा, बराबर में जीरो। ये सोलह को उठा करके और लेफ्ट साइड पटक दो, मतलब राइट साइड, तो माइनस चार के बराबर में माइनस सोलह, चूंकि प्लस में था, माइनस माइनस कैंसिल हो गया। अब के बराबर क्या बचा, तो सोलह, ये चार इंटू में इधर आके डिवाइड में हो गया, तो चार चौके सोलह, यानी कि चार इसका आंसर हो गया। क्या हो गया इसका चार आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस छह है और जीरो मूल ज्ञात करना है। बहुत ही आसान है, मूल ज्ञात करने बोल रहा है बाबू, जैसे भी आप ज्ञात कर सकते हो, चाहे आप चौथा चैप्टर वाला जो हम बताए थे विविक्तर से, या फिर आप गुणनखंड विधि से। चलिए हम इसको गुणनखंड विधि से करते हैं। X square minus five x और प्लस में छह बराबर जीरो। इसमें हम क्या बोले थे, फर्स्ट लास्ट को गुना कर दो, फर्स्ट लास्ट को गुना करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको ऐसा तोड़ेंगे कि जोड़ने घटाने पे इस बीच वाले महाशय यानी पांच एक्स के बराबर आना चाहिए, जोड़ने पर या घटाने पर। तो तीन एक्स गुना दो एक्स, तीन दूनी पांच एक्स स्क्वायर, तीन दूनी छह एक्स स्क्वायर, तीन दूनी छह एक्स स्क्वायर, ठीक है। और तीन दो को जोड़ेंगे तो पांच भी आ जा रहा है, है ना, बिल्कुल सर। अब इसको लिखना कैसे बाबू, एक्स स्क्वायर पहले लिख दो, माइनस पांच लेना, ले, माइनस पांच यहाँ पे लिखना है, तो हम क्या करेंगे माइनस टू एक्स और माइनस थ्री एक्स कर देंगे, तो माइनस माइनस प्लस जुड़ जाएगा, लेकिन साइन माइनस करेगा, बराबर छः जीरो। अब दो दो का पेयर लगा दो बाबू, इन दोनों का बना दो, इन दोनों को बना दो पेयर। अब इन दोनों पेयर में फर्स्ट दो पेयर में देखेंगे तो x कॉमन है, अंदर में क्या बचा, x बचा, दो ठो x था ना, x निकल गया। अब दो x में से एक x बाहर निकल गया तो अंदर में बचा दो, माइनस तीन बाहर निकाल दो, अंदर में क्या बचा x, ये माइनस निकला बाहर तो यहाँ पे माइनस रहेगा, तीन को कितना बार गुना करेंगे कि छह आएगा, तो तीन दूनी छह, ये बराबर जीरो। और हर हाल में ये वाला बराबर होना चाहिए, हर हाल में ब्रैकेट वाला बराबर होना चाहिए। अब देखो ये x माइनस तीन को एक जगह लिख दो और जो दोनों ब्रैकेट वाला है उसको एक जगह लिख दो, x माइनस टू बराबर जीरो, है ना। मूल पूछ रहा था तो हम क्या करेंगे, x माइनस तीन बराबर जीरो एक साइड लिख देंगे और x माइनस दो बराबर जीरो एक साइड लिख देंगे। तो x बराबर माइनस तीन है इधर आके प्लस में हो गया, x बराबर माइनस दो है इधर आके आपका प्लस में हो गया, तो तीन और दो आंसर हो जाएगा। तीन और दो कहाँ पे आंसर, तो सर ये ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। मूल बोला है ना, चाहे आगे पीछे कोई भी लिखा जा सकता है, पहले दो भी लिख दो या फिर तीन लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। मूल पूछा है, दो मूल है, दो आंसर है, तो दो आंसर हमारा बी में है। क्लियर है? क्लियर है? जल्दी से बोलो कमेंट करके। हाँ सर, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन एपी में है? देखो एपी में क्या जान पहचानने के लिए क्या करना होता है कि इसका डिफरेंस जो होता है वो बराबर होना चाहिए, यानी कि डी जो है वो बराबर होना चाहिए। तो चलो देखते हैं, मिलाते हैं एक बार हम। देखो यहाँ पे दो से चार हो गया, डिफरेंस कितना का है, दो का। फिर चार से आठ हो गया, डिफरेंस कितना हो गया, चार हो गया। फिर आठ से सोलह, आठ का डिफरेंस हो गया, यानी ये ऑप्शन कट गया। डिफरेंस बराबर होना चाहिए। एक से तीन, दो का डिफरेंस है, तीन से पांच, दो का डिफरेंस है, पांच से सात, दो का डिफरेंस, यानी ये एपी में है। ये क्या है, एपी में। बाकी दूसरा भी चेक कर सकते हैं। पांच से पच्चीस, बीस का डिफरेंस, पच्चीस से एक सौ पच्चीस, बड़ी मनी डिफरेंस <laughs> ठीक है, कट गया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इस ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। इसमें एपी दिया हुआ है और दसवां पद निकालना है बोल रहा है, बहुत ही आसान है। तो देखिए एपी दिया हुआ दो सात बारह और दसवां पद क्या है, तो ए का मान कितना हो जाएगा दो, डी का मान कितना हो जाएगा सात माइनस दो, है ना, A two minus A one, तो कितना हो जाएगा पांच। और दसवां पद पूछा है ना, तो ए टेन निकालना है, कितना निकालना है, ए टेन। ए टेन का फॉर्मूला आप लोग को हम बताए थे कि ए प्लस एक कम डी, है ना, ए प्लस एक कम डी, तो दस है तो नौ डी, है ना, ए प्लस नौ डी, है ना। अगर ए पंद्रह पूछता तो ए प्लस चौदह डी, है ना, ऐसे एक कम करके। तो ए का मान कितना है दो प्लस नौ इंटू डी का मान कितना है पांच है, तो दो प्लस नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस और दो बाबू कितना होता है सैंतालीस, तो सैंतालीस इसका आंसर हो जाएगा। Option number option number C इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, दो अंकों वाली कितनी संख्याएं तीन से विभाजित है? ठीक है, दो अंकों वाली कितनी संख्याएं तीन से विभाजित है? अरे हम सोचे थे आठ बजे वीडियो अपलोड कर देंगे, आठ तो पार हो गया, कोई बात नहीं। दो अंकों वाली कितनी संख्याएं तीन से विभाजित है? तो दो अंक कहाँ से स्टार्ट होता है बाबू, दस से, कहाँ खत्म होता है निन्यानवे, नहीं हाँ निन्यानवे तक। अब देखना है कि दो तीन से विभाजित होना चाहिए, तो दस होता है नहीं सर, ग्यारह होता है नहीं सर, बारह हो जा रहा है सर, तेरह हो रहा है नहीं सर, चौदह नहीं, पंद्रह हो रहा है सर, सोलह हो रहा है नहीं, सत्रह अठारह, अठारह हो रहा है sir, dot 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 dot. अब लास्ट वाला में देखना है निन्यानवे से, निन्यानवे हो रहा है, हाँ सर हो ही जा रहा है, तो निन्यानवे लिख दो लास्ट में। तो यहाँ पे जो जो दिया है वो लिख लेते हैं हम सबसे पहले। यहाँ पे ए दे रखा है कितना बारह, डी कितना दे रखा है, तो डिफरेंस जो है आपका पंद्रह में से बारह घटाएंगे तो तीन हो गया। और ए एन भी दे रखा है, कितना दिया है निन्यानवे, कितना दिया है निन्यानवे दिया है, क्योंकि लास्ट टर्म है ये, लास्ट पद है ये ए एन। अब यहाँ पे कितनी संख्याएं पूछ रहा है, मतलब कि एन का मान पूछ रहा है, तो इसका फॉर्मूला होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D. A N का मान कितना है? निन्यानवे बराबर ए का मान बारह प्लस एन का मान नहीं पता, डी का मान तीन, तो निन्यानवे माइनस हो जाएगा बारह, चूंकि प्लस में इधर। अब यहाँ देखो तीन को एन से गुना करेंगे तो तीन एन माइनस तीन को एक से गुना करेंगे तो तीन, निन्यानवे में से बारह घटा दो कितना बचेगा? नौ में से दो गया तो सात, नौ में से एक गया तो नौ में से दो गया सात, ठीक है, नौ में से एक गया तो आठ, ठीक है, और ये तीन माइनस में इधर आके आपका प्लस में हो गया, यहाँ पे क्या बचा? तीन एन। अब सतासी और तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? सतासी और तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? नब्बे बराबर तीन एन, तीन इधर आके आपका डिवाइड में हो जाएगा बराबर एन, तो तीस तीन नब्बे, यानी कि तीस एन का मान हो गया। एन का मान कितना हो गया? तीस हो गया, यानी ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। जीरो और पचास के बीच विषम संख्याओं का योग कितना है? जीरो और पचास के बीच, अच्छा कितना टाइम हो गया है, कहाँ चल रहा है टाइम जी? अरे बहुत टाइम हो गया, कोई बात। जीरो और पचास के बीच कितनी संख्याएं विषम संख्याओं का योग पूछ रहा है, है ना। तो विषम संख्या कहाँ से स्टार्ट है? जीरो और जीरो और पचास के बीच अगर हम देखें तो विषम संख्या कितना कितना हो जाएगा? एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, पांच हो जाएगा, सात हो जाएगा, dot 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 कहाँ तक जाएगा? पचास है ना, पचास तो सम संख्या है तो उनचास हो जाएगा, उसके बीच में ही देखना है। अब ए बराबर कितना हो गया? एक, डी बराबर कितना हो गया? तीन में से एक घटाएंगे तो दो, और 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 ए एन भी दे रखा है, कितना लास्ट टर्म कितना है? उनचास। अब आपको क्या निकालना है? योग निकालना है, यानी एस एन का फॉर्मूला यहाँ निकालना है। एस एन का फॉर्मूला यूज हो गया। एस एन बराबर क्या हो जाएगा? एन बटा टू, छोटा ही वाला फॉर्मूला यूज करेंगे चूंकि ए एन दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है, तो ए प्लस ए एन ये फॉर्मूला होता है। एन का मान कितना दिया हुआ है? तो एन का मान, एन का मान, एन का मान, एन का मान कितना दिया हुआ है? अरे भैया एन का मान निकाले ही नहीं हम लोग, निकालना पड़ेगा पहले, ठीक है। तो एन का मान हम लोग क्या करते हैं, निकालते हैं। ए एन बराबर A plus N minus one into D. A N कितना दिया? निन्यानवे दिया हुआ, अच्छा सॉरी उनचास दिया हुआ ना, उनचास हो जाएगा बराबर ए का मान कितना है? एक है, plus N minus one into D, D का मान कितना है? दो, तो उनचास एक इधर घटाएंगे कितना हो जाएगा? उनचास माइनस एक बराबर टू एन माइनस टू, तो अड़तालीस हो जाएगा यहाँ पर, और टू माइनस में इधर आके आपका प्लस में हो जाएगा बराबर टू एन, जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बाबू? पचास हो जाएगा, और ये दो डिवाइड में इधर आके मल्टीपल में हो जाएगा, डिवाइड में गुना में है डिवाइड में हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा? एन का मान पच्चीस, यानी कि एन का मान जो है निकल गया वो कितना? पच्चीस निकल गया। अब हम लोग एस एन का मान निकालेंगे, किसका मान निकालेंगे? एस एन का। एस एन बराबर क्या होता है? एन बटा टू, टू ए, अच्छा सॉरी छोटा वाला फार्मूला यूज करेंगे ए प्लस एन, क्योंकि ए एन दे रखा है। एन का मान कितना है? तो पच्चीस बटा दो इंटू ए का मान कितना है? एक है, प्लस ए एन का मान कितना है? उनचास, ठीक है, जोड़ दो दोनों को, तो पच्चीस बटा दो और उनचास और एक कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। काट दो, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस और पच्चीस को गुना करेंगे कितना हो जाएगा, छह सौ पच्चीस, यानी छह सौ पच्चीस इसका आंसर हो जाएगा option number C C C C C हो जाए तो ठीक है। सभी वृत्त होते हैं, सभी वृत्त क्या होते हैं बाबू, सर्वांग सम, समरूप समपाती। तो सभी वृत्त जो होते हैं समरूप होते हैं, पता पढ़ा चुके हैं। जितना भी वृत्त होता है चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो समरूप होता है। जितना भी वर्ग हो बड़ा हो चाहे छोटा हो समरूप होता है। जितना भी समबाहु त्रिभुज हो, जितना भी समबाहु त्रिभुज हो, बड़ा हो छोटा हो, क्या होते हैं, समरूप होते हैं। आगे बढ़ते हैं, वही सवाल है समरूप। चलिए ठीक, छब्बीस नंबर देखेंगे क्या दिया हुआ है, है ना। एडी, हाँ, डीई और समांतर जो है बीसी दिया है। जब डीई और समांतर बीसी दिया हुआ है तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, एडी बटा, है ना, एडी बटा डीबी और एई बटा ईसी, एडी बटा एडी बटा डीबी और एई बटा ईसी। जो जो मान दिया वो लिख लेते हैं। एडी का मान दिया हुआ है नहीं सर, तो एडी की जगह में एडी लिख देंगे। डीबी का मान दे रखा है, डीबी का मान दो दिया हुआ है, दो लिख देंगे। एई का मान दिया हुआ है, हाँ सर वन पॉइंट फाइव। ईसी का मान दिया हुआ है, ईसी का मान तीन दिया हुआ है, जी सर। पॉइंट हटाएंगे, जीरो देंगे, पंद्रह का पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, यानी एक बटा दो। क्रॉस मल्टीपल करेंगे, क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीपल, दो को एडी से गुना करेंगे तो टू एडी और बराबर दो को एक से गुना करेंगे तो दो। एडी बराबर क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पर, दो बटा दो, चूंकि इंटू में इधर आकर डिवाइड में हो जाएगा एक, यानी कि एडी का मान निकल गया एक, एक सेंटीमीटर। कहाँ पे एक, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर कि यदि दो त्रिभुजों के संगत कोण बराबर हो तो ये त्रिभुज समरूप होते हैं। ठीक है, क्या होते हैं, समरूप होते हैं। इस कसौटी के किस नाम से जाना जाता है? तो दो त्रिभुज के अगर संगत कोण बराबर है, मतलब ये इसका कोण बराबर है, इसका कोण बराबर, इसका कोण बराबर, इसका कोण, तो ये क्या हो जाएगा, एंगल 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 से बराबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एंगल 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 से बराबर हो जाएगा, है ना। तीनों संगत कोण क्या है, सम, बराबर है, तो हमारा एंगल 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 से क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर सवाल देखेंगे, एबीसी और त्रिभुज पीक्यूआर के लिए कौन सा कथन सत्य है? बहुत ही आसान सवाल है। ठीक है, क्या है आसान सवाल, देखो ध्यान देना। एबीसी यानी कि ए के पी के बराबर है, बी जो है क्यू के बराबर है और की सी जो है आर के बराबर है। तो उसी प्रकार हम लोग मिलाएंगे, ए के बराबर क्यू है क्या, नहीं सर, ए के बराबर तो पी है, ऑप्शन कट गया। ए के बराबर पी है, हाँ सर। बी के बराबर आर है, बी के बराबर तो क्यू है सर, ये भी कट गया। ए के बराबर क्यू गलत है, ए के बराबर पी हाँ सर, बी के बराबर क्यू हाँ सर, सी के बराबर आर हाँ सर, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यदि दो समरूप त्रिभुज की संगत भुजा का अनुपात चार अनुपात नौ है तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या है? जब भी भुजा का अनुपात दिया रहेगा, है ना, दो समरूप त्रिभुज रहेगा और उसके भुजा का अनुपात दिया हुआ है, ठीक है, जैसे चार अनुपात नौ दिया हुआ है और उसके क्षेत्रफल का अनुपात बोलेगा ना, तो इसका वर्ग कर देना, यानी चार का वर्ग और नौ का वर्ग। तो चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह और नौ का स्क्वायर करेंगे तो इक्यासी, तो नौ इक्यासी इसका आंसर हो जाएगा। सोलह और इक्यासी इसका आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सोलह और इक्यासी आंसर हो जाएगा। और यही सवाल अगर पलट देगा कि क्षेत्रफल का अनुपात सोलह और इक्यासी दिया हुआ है, तो आपको भुजा का अनुपात कितना होगा, तो इसी का क्या कर देना, वर्गमूल निकाल देना। चार सोलह का वर्गमूल चार और इक्यासी का वर्गमूल नौ, तो ऐसे बनाना है डियर। आगे बढ़ते हैं, लास्ट सवाल है और ये सवाल अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा आप लोग। देखिए क्वेश्चन क्या है, जैसे इस तरीके से एक त्रिभुज है, क्या है, त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज है ना, बराबर कर देते हैं। तो यहाँ पे भी आपका टू ए है दिया हुआ, यहाँ पे भी आपका तीनों भुजा जो है टू ए है, टू ए है, ठीक है। आपको शीर्षलंब पूछा है, क्या पूछा है, शीर्षलंब की लंबाई पूछा है। देखो ध्यान देना है ना, यदि एक समबाहु त्रिभुज की भुजा दो ए और शीर्षलंब की लंबाई कितना है, मतलब शीर्षलंब की इसकी लंबाई पूछ रहा है इसका। तो देखो सब अगर बराबर है और शीर्षलंब क्या होता है, बीच में होता है, बीच में होता है, तो ये ए इधर भी हो जाएगा, ए इधर भी हो जाएगा, है ना। अब हमको इसका निकालना है, इसकी, ये जो देख रहे हैं बीच में, इसी का हम लोग को क्या करना है, लंबाई निकालना है। तो हम पाइथागोरस प्रमेय को अपनाएंगे, क्या अपनाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। रटने से अच्छा समझो, पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। तो पाइथागोरस प्रमेय हमारा क्या कहता है, पाइथागोरस प्रमेय क्यों हम अपनाएं, क्योंकि नाम दे दे क्या यहाँ पर, जैसे कि ये वाला यहाँ नब्बे डिग्री है, ठीक है, नाम दे देते हैं ए बी सी, तो हम ए बी, अच्छा यहाँ पे डी ले लेते हैं, तो ए बी डी में हम लोग क्या करेंगे, ए बी डी त्रिभुज में है ना, लिख देंगे ए बी डी त्रिभुज में, ए बी डी में। तो पाइथागोरस प्रमेय हमारा क्या कहता है कि कर्ण का स्क्वायर यानी ए बी का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर बी डी का स्क्वायर और प्लस ए डी का स्क्वायर, है ना, लंब का स्क्वायर। ए बी का मान कितना दिया, टू ए, तो टू ए का स्क्वायर कर देंगे हम यहाँ पर, और बी डी का मान कितना दिया, बी डी का मान ए दिया हुआ है, तो ए का स्क्वायर कर देंगे हम, प्लस ए डी का मान नहीं दिया हुआ है तो ए डी का स्क्वायर कर देंगे यहाँ पर हम। टू ए का स्क्वायर करेंगे तो दो दूनी चार ए स्क्वायर हो जाएगा, है ना, और ये ए स्क्वायर है, इधर आके आपका माइनस में ए स्क्वायर हो जाएगा, बराबर में इधर क्या बचा, तो ए डी का स्क्वायर बचा। चार ए स्क्वायर में से ए स्क्वायर घटा देंगे कितना बचेगा, थ्री ए स्क्वायर बचेगा, और बराबर में यहाँ क्या हो गया, ए डी स्क्वायर। ये स्क्वायर इधर आके आपका किसमें हो जाएगा, अंडर रूट में हो जाएगा, तो यहाँ लगा देंगे हम under root three A square बराबर ए डी, है ना। ये स्क्वायर क्या हो गया, इधर आकर अंडर रूट में हो गया, है ना। अब देखो यहाँ पर इस इसको अगर हम तोड़ते हैं तो तीन गुना ए गुना ए है। अब ए ए दो ठो निकल गया, दो ठो मिल गया तो मिल गया तो एक बाहर निकल जाएगा, तो अंदर में क्या बचा अंडर रूट थ्री और बाहर में क्या बचा ए बचा, तो थ्री अंडर रूट ए इसका क्या हो जाएगा, ए डी का मान हो जाएगा, यानी शीर्षलंब की लंबाई थ्री अंडर रूट ए हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अब मेरे डियर बताओ आप लोग को ये तीस सवाल कैसा लगा, ठीक है। आज मैंने जो सवाल बताया ये तीस सवाल आप लोग को कैसा लगा ये मुझको कमेंट करके बता दो, ठीक है। क्या हमारा पढ़ाया हुआ ये पसंद आया आप लोगों को, ठीक है, क्या मजा आया, क्या जो बच्चे को बहुत सारे क्वेश्चन भूल गए थे या समझ नहीं आ रहा था, क्या वो सारी चीजें आप लोग को ये तीस एमसीक्यू में समझ में आ गया, ठीक है। ये मेरे प्यारे बच्चों आप लोग का बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है, सभी सवालों को हम बता दिए, और भी बहुत सारे सवाल है आप लोग को जो सेट टू में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देख लिए हैं तो वीडियो अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। बेल आइकन को भी जरूर दबा लेंगे ताकि हमारी ऐसे अपडेट वीडियो मिलते रहेगी, अपडेट वीडियो भी मिलेगी, साथ ही साथ आपको इंपॉर्टेंट वीडियो भी मिलेगी और एग्जाम की प्रिपरेशन इसी चैनल पे करवाया जाएगा। तो सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को भी जरूर दबा लेंगे और अपने दोस्तों को शेयर करने आप लोग ना भूलेंगे। देखो शेयर करो, ठीक है। देखो बच्चे क्या करते हैं ना, बहुत ज्यादा कंजूसी थोड़ा कर देते हैं, अरे हमको क्या मतलब भाई, अरे आप अगर थोड़ा सा शेयर करोगे ना तो मुझे मोटिवेशन मिलता है। क्या मिलता है कि बच्चे शेयर कर रहे हैं, बच्चे देख रहे हैं हमारी वीडियो को, अगर देख रहे हैं तो हमें मेहनत करने में एक जज्बा आता है, ठीक है। और नहीं करोगे तो फिर वही, अगर देखेंगे कि नहीं रिस्पॉन्स सही नहीं है तो फिर छोड़ देंगे, क्या कर सकते हैं। अरे मेहनत तब तक करता है जब अगला उधर से मेहनत करता है, तब इधर से हम भी पूरे मेहनत करेंगे, ठीक है। आपके साथ हम शुरू से हैं और अभी भी हैं, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से हम नेक्स्ट वीडियो में। और हमसे जुड़ने के लिए हमारा एप्लीकेशन का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, WhatsApp Channel का भी लिंक दिया हुआ है, Teligram का भी और Instagram का भी लिंक दिया हुआ है। जिससे भी जुड़ना चाहते हैं सभी से जुड़ जाएं। फिर मिलेंगे आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.